इतने हाफ हाफ, कई लोग तो ब्रेस्ट तक माताएं आंखों से आंसू आने लगते। जय श्री राम। दोस्तों, अगर आपके घर में छठ पूजा होती है तो ये वीडियो आपको अंत तक देखना है, और आप अगर यूट्यूबर बनना चाह रहे हैं तो, क्योंकि ये वीडियो मैं स्पेशली आपके लिए बना रहा हूँ और मेरी बातों से आप कनेक्ट हो पाएंगे। देखिए, यूट्यूब पे आने के बाद आप जब वीडियोस अपलोड करते हैं ना एक के बाद एक, तो होता क्या है, आप ग्रो नहीं हो पाते हैं, तो मुश्किलात आती हैं। सेम मैं छठ पूजा से जोड़ता हूँ। देखिए, जब आपके घर में छठ पूजा होती है तो आपको तो पता ही है कि हमारी मम्मी, मेरे यहाँ भी होती है, इस बार हम लोग खैर नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमारे यहाँ मेरी छोटी सिस्टर की, ठीक है, तो जब हमारी मम्मी लोग करती हैं तो आप देखें ना कितना ज़्यादा सफाई का ध्यान रखा जाता है। इस बात का ध्यान रखते हैं कि कुछ भी गड़बड़ ना हो। मम्मी बोलती हैं, दादी लोग बोलती हैं, नानी लोग बोलती हैं कि इस त्यौहार में कोई भी गड़बड़ होनी नहीं चाहिए, क्योंकि कोई भी एक गड़बड़ हुई तो छठी मैया माफ़ नहीं करती हैं। अब जैसे गेहूं धोती हैं मम्मी जी, है ना, इस, इसी समय पे जब पकवान बनते हैं और छोटे छोटे ठेकुआ बनता है, खस्ता बनता है, तो जब उसके लिए जब गेहूँ मम्मी धोती हैं तो धोने के बाद हम लोग क्या करते हैं आपको पता है ना, गेहूं के पास बैठते हैं। गेहूं के पास क्यों बैठते हैं? क्योंकि उस पर कोई भी पक्षी आए ना, किसी भी पक्षी की, किसी भी व्यक्ति की परछाई उस गेहूं पे नहीं पड़नी चाहिए। अब आप सोचिए कितना ज़्यादा साफ सफाई का ध्यान रखा जाता है। तो आप देखिए इतना ज़्यादा साफ सफाई का ध्यान रखते हैं, क्यों? क्योंकि छठी मैया माफ़ नहीं करती हैं। सारे त्यौहार होते हैं, जैसे आप दिवाली को ले लीजिए, होली को ले लीजिए, रक्षाबंधन ले लीजिए, या फिर कुछ और भी अगर आप लेंगे तो सारे पर्व होते हैं। लेकिन छठी मैया का जो पर्व होता है उसको पर्व नहीं बोलते हैं, या त्यौहार होता है जो उसको पर्व नहीं बोलते हैं, इसको बोलते हैं महापर्व। पहले बहुत सारे जितने भी लोग थे या फिर दूसरे अदर स्टेट्स के देखा जाए तो कोई इतना वैल्यू देता नहीं था, लेकिन आज के समय में छठी मैया को बहुत लोग वैल्यू देते हैं, क्योंकि आप जो कुछ मांगते हैं वो कुछ मिलता है छठी मैया से। आप देखिए, पहले तो मैं देखता था फैक्ट्रीज़ में, जो गवर्नमेंट फैक्ट्रीज में छुट्टी नहीं मिलती थी, लेकिन आजकल सारा छुट्टी वुट्टी भी मिलने लगा है, क्योंकि बहुत सारे लोग मानने लगे हैं। मेरी मम्मी करती है ना छठ पूजा, तो जो जिनके यहाँ नहीं होता है, जो अदर कास्ट के हैं, वो फल देते हैं मम्मी को कि ये लीजिए हमारी तरफ से चढ़ा दीजिए। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी महिमा है माता की। तो सेम यही चीज़ है, जैसे मा, माता जी माफ़ नहीं करती है ना, सेम ऐसे यूट्यूब भी माफ़ नहीं करता है। और मैं आपसे बोलूँगा कि यार, अभी बोलते हुए मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं कि आपके घर में छठ होता है, मम्मी हमारी तीन दिन का उपवास रहती हैं, और आप अगर यूट्यूबर बनने आए हो, आप कहाँ पर हो यार? मेरे रोंगटे, कान के रोंगटे खड़े हो रहे, हाथ के रोंगटे खड़े हो रहे बोलते हुए। सोचिए कितना बड़ा महापर्व है, आपकी मम्मी जी इतना बड़ा फास्ट कर रही हैं, आप बिहारी हो, आपको बिहारियों पे गर्व होना चाहिए। मैं कोचिंग पढ़ता था तो मेरे भैया मुझको बोलते थे, जैसे अगर मेरे कम नंबर आते थे या फिर मैं अच्छे से नहीं पढ़ पाता तो भैया तुम बिहारी के नाम पे कलंक हो गए रोहित। वाकई में बिहारी आप देखिए कितनी आगे आगे हैं भाई, मतलब कई जगह अगर आप देखेंगे तो हर एक ऊंची पोस्ट पे बिहारी बैठा है। गवर्नमेंट फैक्ट्रीज में, जैसे मैं मध्य प्रदेश जबलपुर में रहता हूँ, मैक्सिमम यार, मैक्सिमम यहाँ पे बिहारी हैं। अब आप सोचिए कैसे हो रहे हैं भाई, मेहनत करते हैं। आपको भी यूट्यूब पे आके, आके मेहनत करना पड़ेगा। एक मेहनत आपकी मा, माता जी वहाँ आपके लिए कर रही हैं और आप अगर ऐसे हार मान लोगे तो कैसे काम चलेगा यार। आप बताओ, यूट्यूब पे कुछ भी तरीका नहीं है ग्रो होने का, केवल आप काम करिए, बाकी आपकी मदर आपके लिए तो कर ही रही है ना छठ पूजा, आपके लिए तो आपकी मदर मांग ही रही है ना, माता जी से दुआएं मांग ही रही है ना। और अगर ऐसे में आप ये सोच लो कि यार मुझसे नहीं हो रहा है, शायद मेरी वीडियो में कमी है, कुछ कमी नहीं है भाई, सिर्फ आप काम करिए। अगर आपके घर में छठ पूजा होती है तो भाई बिल्कुल दिले, मैं तो जब गाने सुनता हूँ ना छठी मैया के रोने लगता हूँ भाई, हर साल मेरे साथ ऐसा होता है, आंखों से आंसू आने लगते हैं। मम्मी लोग इतने इतने पानी में, सोचिए इतने हाफ हाफ, कई लोग तो ब्रेस्ट तक माताएं, पटना का तो मैं देखा नहीं हूँ, पता नहीं छठी मैया का <laughs> बाप रे, छठी मैया कभी अवसर देंगी तो पटना का देखूंगा छठ जाके। अब क्या होता है ना कि अपने घर में यहाँ पे होता है तो फिर वहाँ नहीं जा पाते हैं, तो वहाँ की औरतें मैंने सुना हूँ यहाँ गले तक भी, यहाँ कमर तक भी, ब्रेस्ट तक पूरा पूरा पानी में डूब के अर्घ देती हैं। सोचिए इतनी ठंड में कैसे पॉसिबल है यार। सुबह उठ के चार बजे उठ के पूरा काम करो, दो बजे उठ के नहाओ धो, उसके बाद घाट पे जाओ, तीन दिन उपवास रहो। मम्मी आपकी उपवास है आपके लिए, और आप अगर हिम्मत हारोगे तो कैसे चलेगा काम बताइए। आपको लड़ना तो पड़ेगा ना। बस यार थोड़ा सा, थोड़ा सा मेहनत आप कर लो, क्योंकि आपकी मम्मी आपके लिए मेहनत कर रही है ना। इतना सा अगर आप मेहनत कर लोगे, देखो किसी भी आप डॉक्टर के पास जाते हो ना, अगर कोई बीमारी होती है, डॉक्टर आपको दवाई देता है, है ना, लेकिन वो बोलता है कि आप हिम्मत मत हारिए। देखो आ, जैसे कोई एक गुरु होता है, है ना, गुरु होता है, गुरु उसका जो शिष्य होता है, शिष्य को कई बार अपने ऊपर बिलीव नहीं हो, अरे नहीं सर मैं ये नहीं कर पाऊंगा, लेकिन गुरु बोलता है नहीं तू कर, तू कर, तू कर लेगा। गुरु को विश्वास होता है, वैसे ही आपकी माँ को आपके ऊपर विश्वास है, लेकिन वो गुरु जब बोल रहा है तू कर, तू कर, वो करेगा तभी तो जीतेगा ना, वो करेगा तभी तो सफल होगा ना। आप तो कर ही नहीं रहे हो, कर ही नहीं रहे भाई आप। कितने लोग तरसते हैं, कितने लोग वाकई में तरसते हैं कि हमारे यहाँ छठ पूजा नहीं होता है, और जिनके यहाँ होता है तो मैं यार डीमोटिवेट होते हो। भाई मजाक नहीं है, मजाक नहीं है ये पर्व का, मतलब महापर्व करना। और जो कोई, मैं तो देखा हूँ जेंट्स भी, जेंट्स भी कर रहे हैं। और छठी मैया कितने लोगों का, जिनको बच्चे नहीं हो रहे थे उनका गोद भरी हैं, जिनकी जॉब नहीं लग रही थी उनको जॉब दिलवाई हैं, कहाँ से कहाँ पहुँचाई हैं। और यूट्यूब तो बहुत छोटी मोटी चीज़ है यार उनके लिए, आपको दिलवाएंगी नहीं क्या वो? आप मेहनत करो ना। मैं मैंने भी मांगा था, मैं भी सोचा था, मतलब ऐसे तो भगवान से नहीं मांगना चाहिए, आप सिर्फ कर्म करो और बोल दो माता आप अपना हाथ मेरे सिर पे रखे रहिएगा, फिर माता जो कुछ भी आपके लिए अच्छा होगा ना वही चीज़ करवाएंगी। आप बस समय देते रहो यूट्यूब को, चलेगा चैनल भाई। आई होप कि आपको सारी बातें समझ में आई होंगी। बोलने को तो मैं बहुत लंबा बोल सकता हूँ, लेकिन ठीक है, इस <laughs> वीडियो को शूट करते करते भाई कितनी बार मेरे रोंगटे खड़े हुए। सच में मैं जब गाने सुनता हूँ ना माता के तो रोता हूँ भाई। तो आप नसीब वाले हो यार कि आपके घर में छठ पूजा हो रहा है, आपकी माता आपके लिए छठ पूजा रह रही हैं, लेकिन आप अगर पीछे हटोगे तो काम नहीं चलेगा। केवल आपके आगे बढ़ने से आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकती है। तो आप अब ये चीज़ देख लीजिए कि आपको आगे बढ़ना है कि पीछे होना है, क्योंकि अगर आप आगे बढ़ोगे तभी आप जीतोगे, अगर पीछे हो जाओगे तो किसी कीमत पे आप जीत नहीं पाओगे। तो अपनी माता का 3 दिन का फास्ट कितने सालों से रह रही हैं, उसको अगर वेस्ट करना चाहते हो तो ठीक है भाई, हार मान लो। तो मैं यार इतना सा चीज़ तुमसे नहीं हो पाता है, मतलब मुंह में मेरी गाली भी आ रही है कि तुम्हारी मम्मी तुम्हारे लिए कितना करती हैं, कितनी रातें जागी हैं, कैसे कैसे सारी चीज़ें की हैं, और आप ही के लिए तो रह रही हैं ना, आप ही के लिए रह रही हैं ना भाई। निर्-, निर्जला व्रत है भाई। ठीक है, अगर मेरी बातों से मोटिवेट हुए होगे तो करना काम, नहीं हुए होगे तो कोई बात ही नहीं। पता नहीं आपको इतना कितना दर्द है कि आप नहीं काम कर पा रहे हो। कुछ समझना सोचना है ही नहीं यूट्यूब के लिए, सिर्फ आपको डेली वीडियोस अपलोड करना है। आपको अगर ये लगता है कोई ट्रिक है, कोई ट्रिक नहीं है। आपको अगर ये लगता है कि आप में कमी है, कोई कमी नहीं है भाई। ऐसे ऐसे लड़के ग्रो हो रहे हैं कि कुछ पूछो नहीं, आपको तो सारी चीज़ें पता है। तो जब वो ग्रो हो रहे हैं तो भाई आप ग्रो नहीं हो सकते। जो ग्रो हो रहा है, आप मुझको एक बात बताओ, उसके भी चार हाथ, मतलब सॉरी दो हाथ दो पैर हैं, एक नाक, जो जितने अंग आपके पास हैं उतने अंग उसके पास भी हैं। जितने घंटे आपको मिले हैं उतने घंटे उसको ही मिले हैं, लेकिन वो कैसे ग्रो हो रहा है? देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, वैसे तो आपको समझ में उतने अच्छे से आएगा नहीं। सूरज देवता देख रहे हैं ना आपको, इन्हीं सूरज देवता की आप पूजा करते हैं ना, है ना। मैं डेली उठ के सूरज देवता को देखता हूँ और जब कभी बाहर वीडियो बनाने आता हूँ तो आपको दिखा देता हूँ कि आप तो उठते हो नहीं सवेरे ना, 6 बजे के पहले उठो। अभी कार्तिक का महीना चल रहा है, मैंने कितनी बार आपको बताया हूँ, लेकिन आप सुनते ही समझते नहीं भाई। थोड़ा पूजा पाठ करो, आस्था रखो, भगवान में विश्वास रखो। आपकी माँ इतना आपके लिए बहुत ठीक है यार। मिलिए अगली वीडियो में, बस काम करते रहिए भाई, चैनल पक्का ग्रो होगा और कोई शॉर्टकट नहीं है, आप में कोई कमी नहीं है। करते करते इंप्रूवमेंट आएगा। जब मैं शुरू किया था, आप इस चैनल की पहली वीडियो जाके देखना, कैसा मैं भोंदू लगता था यार वाकई में, और तब मुझको लगता था कि मैं बहुत स्मार्ट लग रहा हूँ उतने समय। लेकिन आज इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट मेरे अंदर आया है ना कि आप खुद ही देख सकते हो मैं क्या बोलूँ। और आज भी, अभी भी मैं पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हूँ, अभी कुछ महीने बाद या 1-2 साल बाद आप, आप अगर मेरे को देखेंगे ना तो और इम्प्रूव हो जाऊँगा। लेकिन एट दिस टाइम अभी जब मुझको लग रहा है ना मैं बिल्कुल परफेक्ट हूँ, उस समय जब लगता था, जब मैंने शुरू किया था इस चैनल की पहली वीडियो, तो भी मुझको लगता था अरे मैं बहुत परफेक्ट हूँ। लेकिन ना समय के साथ सारी चीज़ें इंप्रूव होती हैं। आप मेरे को देख के ये नहीं बोलिए कि यार ये तो बहुत अच्छी वीडियो बना रहा है रोहित, मैं तो कभी ऐसी नहीं बना पाऊंगा या फिर अभी नहीं बना पा रहा हूँ। नहीं भाई, मैंने जब शुरू किया था तब भी तो देखो ना, और उसके पहले मैंने बहुत पहले से शुरू किया हूँ। अगर आप इस चैनल की पहली वीडियो भी देखोगे ना, उससे भी नहीं होगा, और बहुत पहले से मैं शुरू कर चुका हूँ। वो वीडियो खैर इस चैनल पे नहीं है। तो घबराइए नहीं, डरिए नहीं, दिलेर बनिए। तुम बिहारी हो वे, वही भैया के लाइन तुम अगर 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 यूट्यूबर नहीं बन पाए, कितने सारे लड़के यूट्यूबर बने, पैसा छाप रहे हैं, तो तुम बिहारी के नाम पे कलंक हो, वाकई में कलंक हो। अभी क्या बोलूँ तुमको यार, मिलो अगली वीडियो में, जाओ। सूरज देवता की कसम खा लो अपनी मम्मी को याद करते हुए। अब बोल दो, नीचे कमेंट में लिख दो कि चाहे जो हो जाए मैं यूट्यूबर बनूंगा, मेहनत करूंगा। मेहनत तो खैर कर ही रहे होगे, डबल मेहनत करना पड़ेगा भाई, तीन गुना चार गुना मेहनत करना पड़ेगा। आपको लगेगा कि यार नहीं हो रहा है, लेकिन लड़ना पड़ेगा भाई, बिना लड़े कुछ नहीं होगा। आजकल पहले लड़ने से चीज़ें मिलती थी, लेकिन अब ना छीनना पड़ेगा, अपने नसीब से छीनना पड़ेगा। तो छीनो, पहले लड़ो उसके बाद छीनो। क्या करना है, पहले लड़ना है फिर छीनना है। मिलो अगली वीडियो में। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और नीचे जय छठी मैया लिखिए और काम करिए, दिलेरी से काम कीजिए, क्योंकि आपकी माँ आपके लिए इतना बड़ा फास्ट रह रही हैं। आप अगर थोड़ी सी मेहनत कर लोगे ना तो भाई बहुत आगे चले जाओगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहली लिंक पर क्लिक करके बाकी सारी वीडियोस देखिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। श्री सीताराम।